बार्मेर में बढ़ते कोरोना मरीजों के बाद पूरे राज के चुकेचसाले को कोविड वार्मे तब्दील करने के बाद भी अस्पताल में कई लोग बेवजे ही घूमते नजराने के बाद प्रिशासन और पोलिस ने चुकेचसाले के मुख्यद्वार पर पोलिस बल तैनात कर दिया है वहीं चुकेचसाले और पुलिस प्रिशासन द्वारा व्यवस्ताओं को और सुद्रड करने के उद्देश से अब चुकेचसाले के दोनों प्रवेश द्वारों पर अस्पतालों के बढ़ते मरीजों के साथ जिलास्पताल में बढ़ती भीड को देखते हुए अस्पताल के सभी द्वारों पर खाकी को तैनात कर दिया गया है। राजकी अस्पताल के मुख्य दो मार्गों पर शुकरवार को पुलिस का हतियार बद जापता तैनात करने के बाद वहीं अब शनिवार से यहां दो आइस्थाई पुलिस चोकी बना दी गई है। की भीड रोकने के लिए यहां पुलिस चोकी बना दी गई। साथ ही अस्पताल में आने वाले प्रतेक व्यक्ती से सघन पूछताच के बाद ही प्रवेश दिया जा रहा है। गौरतलब है कि सरहदी बाड मेर में अब एक-एक बैड के लिए लोग मारे मारे फिर रहे हैं। जिला प्रिशासन और चिकेसा विभाग के अधिकारियों के कोरोना मरीजों और उनके परिजनों के आगे सांसे फूलने लगी है। बार्मेर के जिला अस्पताल में मरीजों की संख्या बढ़ती जा रही है। इससे विकट समश्या पैदा हो गई है। अपनों की उखरती सांसों को संभालने के लिए परिजन अपना आक्रोश निकालने लगे हैं। हालात प्रती दिन विकट होते जा रही है। सरकारी हैल्पलाइन को खुद की मदद की दरकार है। हाउस फुल हुए जिला स्पताल के मुख्य मारगों पर 24 घंटे हत्यार बद पुलिस कर्मियों को तैनात किया गया है। वहीं अन्य रास्तों को बेरिकेट्स लगा कर बंद कर दिया गया है।